नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि संकट मोचन हनुमान जी ने उठा लिया गदा। अब आपके जीवन काल के सारे दुखों का, सारी विपत्तियों का, सारे परेशानियों का, जो कि दोस्तों आपके जीवन काल में लगातार चल रही है, पिछले कई वर्षों से आपका पीछा नहीं छोड़ रहे, आप बहुत ही ज्यादा परेशान हो गए, हर एक उपाय करवा लिए, जीवन काल में आप बहुत ही ज्यादा थक हार गए। लेकिन दोस्तों, संकटों की निदान महाबली हनुमान जी एक बार अवश्य करते हैं, अगर उनके ऊपर आपका सच्चा श्रद्धा है, सच्चा विश्वास है। जी हाँ दोस्तों, और अब महाबली हनुमान जी आप सभी के जीवन काल में बहुत ही बड़ा कदम उठाने वाले हैं। एक प्रकार से कहें तो दोस्तों, आपकी मेहनत का फल, आपकी भक्ति का जो फल है, यह समय देने वाले हैं। बालाजी की कृपा आप सभी को प्राप्त हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आने वाले 5 से 7 दिनों के अंदर दोस्तों आप सभी के जीवन काल में अचानक से बहुत ही बड़ा चमत्कार होगा। दोस्तों बालाजी पर यकीन कीजिए। आप सभी को बता दें कि जीवन काल में यूं ही आपकी परिस्थितियां चुटकियों में खत्म होती रहेंगे। दोस्तों आपको बता दें कि आपके जीवन काल में पिछले समय से ही इतनी बड़ी परेशानियां चल रही है कि दोस्तों आप कुछ कह नहीं सकते, उनके बारे में किसी को सुना भी नहीं सकते कि हमारे जीवन काल में यह परेशानियां चल रही है, क्योंकि दोस्तों समाज के लोग, बाहर के लोग आपका मजाक भी उड़ा देते हैं, आपको हमेशा खिल्लियां उड़ाने लगते हैं। इसीलिए दोस्तों अब अपने दुखों को, अपने दर्द को अपने अंदर ही दबा कर रख लेते हैं। और दोस्तों सभी बातों को लेकर आप बालाजी महाराज से प्रार्थना करते हैं कि हे बालाजी महाराज, हे मेरे प्रभु, कब हमारे दुखों का अंत होगा, कब हमारे परेशानियों का अंत होगा, अब आपका ही सहारा है। दोस्तों ऐसे तमाम प्रकार की क्रियाएं आप अपने जीवन काल में करते हैं, जिनसे दोस्तों ईश्वर तो प्रसन्न होते ही हैं, लेकिन दोस्तों ईश्वर को यह चीज पता है कि कौन सा कार्य हमें कब देना है। जी हाँ दोस्तों, और यह समय भी आपके इच्छाएं पूरी होने वाली है। जीवन काल की जो भी परेशानी है, जो भी लगातार चल रही है दोस्तों, जिनसे आप बहुत ही ज्यादा परेशान थे, दोस्तों यह समय खत्म होने वाली है। और दोस्तों जीवन की सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण बात यह है कि जो लोग आपको पिछले समय परेशान करते थे दोस्तों, जिन लोगों के चलते आप बहुत ही ज्यादा मुश्किलों का सामना किए हैं, जिनके चलते आप रोए हैं, दोस्तों इन सभी से अब आपको मुक्ति की प्राप्ति होगी। जीवन काल में आपके बहुत ही बड़े महत्वपूर्ण बदलाव आने वाले 7 दिनों के अंदर आपको देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, बस बालाजी महाराज पर यकीन कीजिए, उनके भक्ति भाव पर ध्यान दीजिए, उनमें लीन रहिए। दोस्तों अपने कामों को उनके ऊपर छोड़ दीजिए। जी हाँ दोस्तों, हालांकि दोस्तों पिछले समय से ही आप भगवान पर विश्वास रखते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि पिछले कई समयों में आपके जीवन काल में ऐसे तांत्रिक क्रियाएं हुई है जिनके कारण दोस्तों आपको बहुत ही ज्यादा शरीर में प्रॉब्लम हुआ है, स्वास्थ्य में दिक्कतें हुई है, आपके त्वचा में प्रॉब्लम हुई है, जिस प्रकार के खाने आपके नहीं पच रहे थे, गैस को लेकर दिक्कतें झेलने पड़ रही थी। दोस्तों चाहकर भी आप चाहते थे कि आप स्वस्थ रहे, लेकिन दोस्तों समय समय पर आपको बीमारियों का सामना भी करना पड़ा है। जीवन काल में वह समय आप बहुत ही ज्यादा परेशान हो गए थे, लेकिन दोस्तों आप सभी को बता दें कि वह समय भी बालाजी ने ही आपको रक्षा किया है और यह समय भी बालाजी ही है जो कि दोस्तों आने वाले सात दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में बहुत ही बड़ा चमत्कार करेगा। बरसते दोस्तों आप बालाजी पर निरंतर विश्वास करते रहें, उनकी पूजा आराधना करते रहें और सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में जय हो बालाजी, जय महाराज जरूर लिखिएगा। आपकी अर्जी स्वीकार होगी, बालाजी महाराज प्रसन्न होगा। जी हाँ दोस्तों, तो आइए दोस्तों हम आगे वीडियो में बात करेंगे कि आने वाले सात दिनों के अंदर आपको हनुमान जी के असीम आशीर्वाद से आप सभी के जीवन काल में कौन-कौन से बड़े बदलाव होने वाले हैं। और दोस्तों ध्यान में रखने वाली बात यह है कि आने वाले सात दिनों के अंदर अब आपको कौन सी गलतियां नहीं करनी है, कौन सी विशेष सावधानियां आपको रखने होंगे। दोस्तों सभी बातें बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, इन्हें आप बिल्कुल ही मिस करने की भूल न करें, वरना दोस्तों जीवन काल में जो भी परेशानियों से आप जूझ रहे थे वह मुक्त होने में देर भी लग सकती है। तो दोस्तों सभी बातों को ध्यान से सुनिएगा, इनमें आपसे महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में भी जानेंगे कि आने वाले सात दिनों में आपकी जो भी ग्रहों की बदलती चाल होगी, इनमें आप किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। भगवान महाबली हनुमान जी के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, आपके प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे, तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय महावीर बजरंग बली लिखेंगे, दोस्तों भगवान महावीर बजरंग बली का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। तो दोस्तों जरूर लिखिएगा। साथ ही दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण बात, आने वाले सात दिनों में आपको कौन सी विशेष उपाय को करना है ताकि दोस्तों भगवान महाबली हनुमान जी का असीम आशीर्वाद आपको प्राप्त होता रहे, हनुमान जी आपसे प्रसन्न हो सके, जीवन काल में सारे परेशानियां, सारे समस्या का अंत हो जाए। और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं बालाजी के एक बहुत ही मूल्यवान ज्ञान से, एक बहुत ही अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी। किसी को अभिमान होता है अपने वैभव के बल का, किसी को अभिमान होता है अपने पद के बल का, किसी को अभिमान होता है अपने धन का, और किसी को अभिमान होता है अपने सौंदर्य के बल का, तो किसी को अभिमान होता है अपने शरीर का, तथा किसी को अभिमान होता है अपने परिजनों के बल का। लेकिन दोस्तों हमारे श्री हनुमान जी महाराज को अभिमान है प्रभु श्री राम जी के दूत होने का।
जी हाँ दोस्तों, इसके कहने का यह अर्थ है कि ईश्वर की भक्ति छोड़कर बाकी सभी चीज ईश्वर योग्य हैं, इसलिए हमें ईश्वर से शिक्षा श्री हनुमान जी से लेनी चाहिए। ये अभिमान हमें ईश्वर के स्वरूप होने का गर्व महसूस कराता है, न कि अहंकार। अगर मान ही करना है तो ईश्वर के सेवक होने का करो, जो इस संसार में हमेशा के लिए यादी अन्यथा है। अर्थात इसके प्रभाव से हम क्रोध, द्वेष, एशिया, मोह, अहंकार से दूर रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसलिए हमें ईश्वर की भक्ति सेवा का अभिमान पर गर्व होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ईश्वर की भक्ति अनंत है और इस पवित्र सेवा में ही सब कुछ निहित है। क्योंकि आप जो चाहो वो वस्तु प्राप्त कर सकते हो या फिर वे वस्तु आपको प्राप्त हो सकती है, केवल किसी का बुरा छोड़कर। जय जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय सीता मैया, हनुमान जी महाराज की जय। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक अवश्य करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जय श्री राम, जय सीताराम। जी हाँ दोस्तों, आपकी सभी बिगड़े कार्य बन जाएंगे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं आपके आने वाले सात दिनों के अंदर आपको कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरियां आपको मिलने वाले हैं। दोस्तों आप सभी को बता दें कि भगवान श्री राम का आशीर्वाद अब आपके साथ आ चुका है और आपके जीवन काल में अब ये बड़े बदलाव होकर रहेंगे। हम आप सभी को बता दें कि दोस्तों आने वाले सात दिनों के अंदर भगवान श्री राम के आशीर्वाद से आप सभी का जो दिन होगा व्यस्तता से भरा रहेगा, क्योंकि दोस्तों यह समय आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलने वाले हैं और उन कार्यों में आप बहुत ही ज़्यादा व्यस्त रहेंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि भगवान श्री राम का गुणगान यह पूरे सप्ताह में आपको करना है। सामाजिक गतिविधियों में भी आपका यह समय बहुत ही ज़्यादा रुचि बढ़ने वाले हैं। बहुत ही बड़ी तरक्की यह समय आपको भगवान श्री राम के आशीर्वाद से मिलने वाले हैं। घर के नज़दीकी जो संबंधी हैं उनके आगमन से सुखनामा माहौल भी यह समय रहने वाला है, क्योंकि भगवान श्री राम का आशीर्वाद यह समय आप पर होंगे कि खुशखबरी आपके पूरे परिवार को खुश कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों यह समय गृह स्थिति बहुत ही अच्छी है। कई तरह की जानकारी मिलेगी। दूसरों की अपेक्षा रखने की बजाय अपनी कार्य क्षमता और योग्यता पर ही अधिक विश्वास रखें। किसी खास व्यक्ति की समस्या को सुलझाने में आपका योगदान रहेगा। रुके हुए काम निपटाने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। साथ ही किसी सामाजिक संस्था में भी आपका योगदान रहेगा। घर का माहौल सुखद और शांतिपूर्ण भले रहेंगे। आप अपने व्यक्तिगत गतिविधियों पर बेहतरीन तरीके से ध्यान केंद्रित कर पाएंगे और उसमें आपको सफलता भी मिलेंगे। दोस्तों इन दिनों की शुरुआत किसी खुशखबरी से होगी, इसे लापरवाही अथवा आलस की वजह से किसी भी फोन कॉल को नज़रअंदाज ना करें। आपको कोई महत्वपूर्ण सूचना मिल सकती है और आप ऊर्जा और आत्मविश्वास से भरपूर महसूस करेंगे। इनके साथ साथ अपने किसी महत्वपूर्ण कार्य को निपटाने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। प्रभावशाली लोगों के साथ मुलाकात के अवसर बनेंगे और भविष्य संबंधी योजनाओं पर भी विचार विमर्श होगा। संतान की किसी सफलता से परिवार में खुशी भरा माहौल रहेगा। दोस्तों आज किसी कार्य के प्रति किए गए प्रयास के अनुकूल परिणाम मिलने वाले हैं।
इसलिए मन लगाकर मेहनत करें। आपके अच्छे मैनेजमेंट की वजह से परिवार तथा व्यवसाय संबंधित गतिविधियों में उचित संतुलित बना रहेगा। रिश्तों में भी मधुरता आएगी। किसी अनुभवी व्यक्ति के सहयोग से चल रही किसी समस्या का समाधान मिलेगा। साथ ही आज अचानक कोई रुका हुआ कार्य पूरा हो सकता है। बच्चों के साथ कुछ समय व्यतीत करना तथा उनका मार्गदर्शन करना उनके आत्मविश्वास को और अधिक बढ़ाएगा। दोस्तों, भगवान श्री राम जी के आशीर्वाद से आपकी कोई समस्या हल होगी, जिससे चिंता मुक्त होकर आपको जीवन के कोई महत्वपूर्ण पहलुओं को समझने में भी मदद मिलेगी। साथ ही महत्वपूर्ण विषयों पर विचार विमर्श भी होगा। धार्मिक आध्यात्मिक गतिविधियों में भी कुछ समय जरूर दें, इससे आपको सफलता मिलेंगे। इनके साथ साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। किसी भी नकारात्मक परिस्थिति में गुस्सा या आवेश में आना उचित नहीं है। शांति और धैर्य बनाए रखें। अनुभवी तथा वरिष्ठ लोगों के मार्गदर्शन और सलाह पर अवश्य अमल करें। अपनी मनोवृत्ति सकारात्मक बनाकर रखें। बिजनेस में इस समय भविष्य संबंधी गतिविधियों पर समय न लगाकर मौजूदा कामों पर ही ध्यान दें। कुछ रुकावटें आएगी, लेकिन चिंता न करें, समाधान भी मिल जाएगा। नौकरी पेशा लोगों को अपने काम में ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है। किसी मामूली से बात को लेकर पड़ोसियों से कहा सुनी हो सकती है। अपने गुस्से और वाणी पर काबू रखें। बच्चों की गतिविधियों पर नजर रखें तथा उनका मार्गदर्शन करें। कहीं पैसा उधार देने से परहेज करें। और दोस्तों, अपनी उपलब्धियों का दूसरों के सामने ज़्यादा दिखावा करना उचित नहीं है। इससे आपके विरोधियों के बीच जलन की भावना आ सकती है। साथ ही अपने व्यक्तिगत मामलों में किसी का हस्तक्षेप न होने दें। घर के किसी सदस्य को आपकी मदद की जरूरत पड़ सकती है। व्यवसाय में नया काम शुरू न करें, क्योंकि उचित जानकारी के अभाव में नुकसान हो सकता है। दोस्तों, नौकरी के लिए कोशिश कर रहे लोगों को खुशखबरी मिलने की संभावना है। कार्य क्षेत्र में आपको अपनी मेहनत के अनुरूप उचित परिणाम भी हासिल होंगे। युवाओं को करियर संबंधी उपलब्धि मिलने से सुकून मिलेगा। लव लाइफ के बारे में देखा जाए तो पति पत्नी आपसी संबंधों के बीच चल रहे तनाव का असर परिवार पर न आने दें। आपस में ही बैठकर सुलझाने तो अच्छा होगा। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य में त्वचा संबंधी एलर्जी हो सकती है। गरिष्ठ तथा भारी खान पान की वजह से गैस व कब्ज की शिकायत रहेगी, इसलिए इन पर ध्यान रखें। स्त्री वर्ग अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। घुटनों व जोड़ों में दर्द रह सकता है। दोस्तों, आप बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, हनुमान जी को गुड़ और चने का भोग लगाएं। मंगलवार के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर एक वट वृक्ष के पत्ते पर लाल रंग के पेन से अपनी इच्छा लिखें और हनुमान जी के चरणों में अर्पित कर दें। इससे आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगे। दोस्तों, अगर नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो मंगलवार के दिन हनुमान जी को पान का बीड़ा चढ़ाएं। जिस तो बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग पीला है और भाग्यशाली अंक तीन है। दोस्तों, महावीर बजरंगबली का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महावीर बजरंगबली जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।